हाँ, तो कंप्यूटर के अंदर अपन ने काफ़ी कोर्स कंप्लीट कर लिया CET 10+2 के लिए, और भी अदर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये सेशन। MS office आपके कोर्स में है, और MS office का मतलब क्या होता है? MS office का मतलब है MS Word, PowerPoint, Excel और एक्सेस। ये चारों टॉपिक आपके कोर्स में है। उसमें अपन जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहाँ से डेफिनेटली प्रश्न आते हैं, वो है आपका MS Word. MS Word से पक्के प्रश्न आते ही आते हैं, और ज़्यादा जो प्रश्न रिपीट होते हैं वो शॉर्टकट की से ज़्यादा होते हैं कि कौन सी फाइल को सेव करने में कौन से मतलब क्या होता है, तो ये ज़्यादा याद करनी है। वो तो मैंने आपको बहुत पहले भी याद करवा दिया, और आज के सेशन में थोड़ा और उसको मॉडिफाई करके इसमें और जोड़ा है। काफ़ी सारी शॉर्टकट की भी आपको मिलेगी और वर्ड की कुछ बेसिक बातें भी मिलेगी, कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज भी आपको मिलेगा जिसको आपको हूबहू उतारना है, समझना भी है। ठीक है, MS Word जो माइक्रोसॉफ्ट का ये पार्ट है, MS office का पार्ट है। अपन इसके बारे में थोड़ा सा जानना चाहेंगे कि MS office का मतलब है, एक पहली बात तो ये इस लाइन से प्रश्न है, ये जो लाइन लिखी हुई ना, इसे रिपीट क्वेश्चन है कि MS office क्या है। तो MS office एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ठीक है ना, जिसके अंदर कोई ना कोई अपन काम करते रहते हैं अलग अलग, ये आपको सबको पता है। इसमें MS Word है, MS Excel है, PowerPoint, access है, ये MS Word के सॉरी MS office के पार्ट हैं या फिर MS office के अंतर्गत आते हैं। इन दोनों लाइनों से अलग अलग प्रश्न रिपीट हैं कि MS office में आते हैं या फिर MS office के अंतर्गत कौन कौन शामिल है। तो MS office word office के अंदर वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, एक्सेस शामिल है या फिर ये MS office के ही पार्ट है। और MS Word है उसको स्टार्ट करने के लिए जो फाइल होती है जो शुरू किया जाता है उसको बोला जाता है windows.exe। बिल्कुल बेसिक प्रश्न है, लेकिन ये भी प्रश्न खूब बार आया है। चलो ये तो मैंने वर्ड ऑफिस की बात बताई, मैंने थोड़ी सी विंडोज की बातें भी आपके लिए लिखी है, काम आएगी आपके लिए। माइक्रोसॉफ्ट विंडो जो है, क्योंकि ये M का मतलब माइक्रोसॉफ्ट है, Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, हर कोई माइक्रोसॉफ्ट है। थोड़ा सा अपने विंडोज़ के बारे में भी जान लेते हैं, काफ़ी ईजी ईजी प्रश्न बनते हैं यहाँ से और काफ़ी बार पूछे भी जाते हैं। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का जो मुख्यालय है या जिसे अपन कहते हैं हेडक्वार्टर, वो कहाँ पर है? वाशिंगटन अमेरिका, ठीक है ना। वाशिंगटन अमेरिका बोल दो चाहे USA बोल दो, ठीक है, ये अमेरिका के अंदर है मुख्यालय हेडक्वार्टर। स्थापना की थी बिल गेट्स ने 4 अप्रैल 1975 को स्थापना की थी बिल गेट्स ने वाशिंगटन अमेरिका के अंदर। और अब कुछ बेसिक बातें मैंने विंडो के अंदर लिखी है। विंडोज से भी खूब ढेरों प्रश्न रिपीट हो रहे हैं। क्या कि जो कंप्यूटर के अंदर जो डिस्प्ले नजर आता है आपको रेक्टेंगल की शेप में, आयताकार जो नजर आता है, उस भाग को वर्तमान में उपयोग किए जा रहे प्रोग्राम को दिखाता है, उसे क्या कहते हैं? उसे माइक्रोसॉफ्ट विंडो कहा जाता है। ये विंडो की डेफिनेशन एक तरीके से कि कंप्यूटर में जो डिस्प्ले अपन देखते हैं आयताकार होता है, लगभग सब रेक्टेंगल शेप में होता है, चाहे लैपटॉप हो क्यों ना, पीसी क्यों ना हो, उन सब में जो वर्तमान के अंदर जो भी अपन यूज़ करते हैं, चाहे वो लैपटॉप हो चाहे पीसी, कंप्यूटर कोई सा भी हो, उसको प्रोग्राम वो दिखाता है वो माइक्रोसॉफ्ट विंडो या विंडोज़ होता है। विंडोज़ ग्राफिक्स यूज़र इंटरफेस यानी कि GUI, GUI की फुल फॉर्म भी है। तो ये GUI software है जो आइकन्स या चिन्हों का बड़े पैमाने पर प्रयोग करता है। डिफरेंट डिफरेंट तरह के चिन्ह अपन यूज करते हैं, चाहे कोई सी भी चीज़ हो विंडोज़ के अंदर वो अपन को देखने को मिलती है। तो वो GUI based है, ये अपन को बताई है, जो अपन ने माउस के अंदर भी पढ़ा था। किसी विंडो को आइकॉन में श्रिंक कर देना विंडो। अब इसमें दो ऑप्शन है, एक तो है मिनिमाइज करना, एक है मैक्सिमाइज करना, दोनों बताऊंगा। तो मिनिमाइज करना क्या होता है विंडोज़ में, तो वो होता है कि विंडोज़ को किसी आइकॉन में श्रिंक कर देना, ठीक है ना भाई। जैसे अपन आइकन बना दी, उसके अंदर उसको डाल दिया, उसमें बोला जाता है कि मिनिमाइज कर दिया, ठीक है। या फिर ऊपर एक मिनिमाइज जैसा बटन भी होता है, आपने देखा होगा ऐसा कुछ, उस पर क्लिक कर देते हैं अपन, है ना। और कंप्यूटर में हाल ही में जैसे आपने कोई भी चीज़ हटाई है, डिलीट मारी है उसको वहाँ से, तो वो वहाँ से कहाँ जाती है, प्रश्न रिपीट है ये, तो ध्यान रखें कंप्यूटर में हाल ही में कोई भी हटाई गई फाइलें कंप्यूटर में रिसाइकिल बिन में संग्रहित या इकट्ठी कलेक्ट होती है। जब एक नए डॉक्यूमेंट का निर्माण किया जाता है तो इसे क्या कहते हैं, इसे फाइल के रूप में संरक्षित किया जाता है। जब भी एक नए डॉक्यूमेंट को निर्माण किया जाएगा तो उसे एक फाइल के रूप में संरक्षित किया जाता है। फाइलों को फोल्डर्स में स्टोर किया जाता है। फाइलें सारी की सारी फाइलों को इकट्ठा करके फोल्डर में डाल दिया जाता है, उसे फोल्डर बोलते हैं। प्रश्न कैसे आते हैं? प्रश्न ऐसे आते हैं, एक तो वो तो एज it is प्रश्न है ही है। एक आता है कि जब एक नए डॉक्यूमेंट को निर्माण किया जाता है तो उसे किस रूप में संग्रहित किया जाता है, किस रूप में स्टोर किया जाता है, फाइल के शेप में, या उसे फाइल बोलते हैं। और फाइल्स को जो हम स्टोर करते हैं, कलेक्ट करते हैं, संग्रहित करते हैं, उसे क्या बोलते हैं, फोल्डर बोलते हैं। विंडोज में टास्क बार जो होता है वो कहाँ होता है? तो विंडोज में टास्क बार होता है नीचे बॉटम पर दिखाई देता है, जो नीचे आपने देखा होगा विंडो में, और सभी पिन किए गए प्रोग्राम वहां पर नजर आते हैं अपन को, जो जो चीज़ें चल रही है। एक होता है मैक्सिमाइज, मिनिमाइज पढ़ा था पीछे अपन ने, मैक्सिमाइज होता है मतलब विंडो स्क्रीन डेस्कटॉप के बराबर फिट हो जाना। जैसे ये एक विंडो स्क्रीन है, इस पर प्रॉपर तरीके से फिट हो जाना, ये विंडोज होता है, मतलब वो मैक्सिमाइज होता है, ठीक है ना, ये ध्यान रखें। इसके अलावा MS कुछ बातें अब शुरू करते हैं अपन। MS word एक वर्ड प्रोसेसर प्रकार का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ये अपन बात पढ़ ली। MS office का पहला वर्जन, ये अब सीधे सीधे फैक्ट है भाई, ये फैक्ट वेरी इंपॉर्टेंट है कि MS office का पहला वर्जन मैक OS है, ठीक है ना। इसके लिए 1989 में बनाया गया था। एज it is याद करना है, घोट के पीना है। बाकी MS office 2019 है वो अभी तक का नवीनतम वर्जन है। बाकी ये तो अपन पढ़ चुके हैं, इसके चार भाग है। फिर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में बनने वाली फाइल को डॉक्यूमेंट फाइल कहते हैं। और ये एक्सटेंशन मत भूल जाना भाई, ये एक्सटेंशन बहुत इंपॉर्टेंट है।
माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का फाइल एक्सटेंशन क्या होता है, ये प्रश्न बहुत बार आया है। .doc या फिर .docx 2007 से अब ये चलता है, 2007 से यही चलता है .docx, ठीक है ना, याद कर लेना। बाकी पहले ये .doc चलता था, ये MS word का फाइल एक्सटेंशन होता है। फिर अब अपन बात करते हैं कि MS word में क्या क्या एलिमेंट होते हैं। जैसे अपन कंप्यूटर में MS word को खोलते हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को खोलते हैं, तो खूब सारी फाइल्स वगैरह खुलती है ना। ऊपर task bar, tool bar, view जो जो होते हैं वो सब आप जानते हो, प्रैक्टिकल आप खुद करके देख लेना। उनमें कौन कौन से एलिमेंट होते हैं उसके मैंने ट्रिक बनाने का प्रयास किया है कि टाइम री SST, कि SST को टाइम पर ले लिया, मतलब टाइम री SST, क्योंकि SST जो है वो टाइम की पक्की है। SST में अगर कोई चीज़ याद करनी है तो हमेशा अपन को बिल्कुल टाइम पर आना पड़ेगा, ऐसा मान लो कि टाइम टाइम रिवीजन करना पड़ेगा। तो टाइम री SST, टा से टाइटल बार, टाई से टाइटल बार, मैं से मेन्यू बार, री से रिबन, ए से स्क्रॉल बार, ए से स्टेटस बार और टी से टास्क बार। याद हो गया? ये सारे कंप्यूटर में होते हैं भाई। Task bar, status bar, scroll bar, ribbon, menu, title bar, ये सब अपन जब MS word खोलते हैं तो सब में ये सारी चीज़ें खुलती है। एक एक की नस नस चेक करेंगे। सबसे पहले हेडिंग लगाओ टाइटल बार, ठीक है ना। सबसे पहले क्या हेडिंग लगाएंगे? Title bar. तो टाइटल बार है कि वर्ड विंडो का सबसे ऊपरी ऊपरी भाग, हालांकि मैं अभी खोल के दिखा देता लेकिन आप सब जानते हो, जैसे MS word खोलोगे तो ऊपर ही ऊपर जो लाइन वो है पूरा टाइटल बार, उसमें क्या क्या होता है अभी बता दूंगा। उसमें आप देखना, बटन देखना, अभी आप चाहो तो अभी भी कंप्यूटर पर साइड में खोल लो। रिस्टोर का बटन होता है, मूव का बटन होता है, साइज, मिनिमाइज, मैक्सिमाइज, क्लोज, ये सारे ऊपर ही ऊपर की जो पट्टी बनी होती है ना, ऊपर ही ऊपर यहाँ बनी होती है, उसमें ये खुला हुआ है, ठीक है। रिस्टोर का मतलब है कि विंडो को फिर से उसी साइज में लाने के लिए रिस्टोर यूज किया जाता है। मूव आप सब जानते हो, यहाँ से वहाँ किसी चीज़ को भेजने के लिए। साइज आप जो चाहो वहाँ पर साइज उस पर टिक करोगे तो नीचे आ जाएंगे जितनी साइज करना चाहते हो। मिनिमाइज करने के बाद वर्ड विंडो टास्क बार में दिखता है और मैक्सिमाइज में फुल स्क्रीन में फिट हो जाता है। क्लोज करने के लिए Alt+F4 अपन जानते हैं किसी प्रोग्राम को क्लोज करने के लिए। ये सारी चीज़ें वहाँ खुलती है। ये विंडो का ऊपरी ऊपरी भाग होता है, अपन देख लिया। टाइटल बार के लेफ्ट साइड में W दिखेगा, आप देखना, अभी आप चालू में देख सकते हो। इस सेशन को पढ़ने के लिए काम करो, आप कंप्यूटर को ऑन कर लो या फिर याद कर लो। W दिखेगा जिसे कंट्रोल बटन कहते हैं, जिसमें ये सब ऑप्शन होते हैं, उस W में सारे ऑप्शन होते हैं, ठीक है ना। और टाइटल बार में राइट साइड में होते हैं, ये देखो टाइटल बार में राइट साइड में होते हैं तीनों button, minimise, maximise, close, minimise, maximise और क्लोज, ये बटन होते हैं। मिनिमाइज का बटन, अच्छा मैंने पीछे ये बता दिया होगा, वो मैक्सिमाइज का है। मिनिमाइज का ये माइनस जैसा छोटा सा डैश, उसको क्लिक करते ही मिनिमाइज हो जाता है, जो भी खुली हुई चीज़ नीचे नीचे जाती है टास्क बार में।
मैक्सिमाइज का मतलब वापस उसी पर क्लिक करो तो मैक्सिमाइज हो जाएगा, खुल जाएगा, बड़ा हो जाएगा। क्लोज का मतलब क्लोज है। तो तीनों के तीनों मैंने एरो बना दिए हैं, तीनों टाइटल बार में राइट साइड में होते हैं और उनके ये साइन है। कभी कभी पूछ सकता है कि इस चिन्ह का क्या मतलब है, इस चिन्ह का मतलब मैक्सिमाइज करना, इसका क्लोज, इसका मतलब मिनिमाइज करना। फिर ये भी पूछ सकता है कि टाइटल बार में मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज बटन कहाँ होते हैं, तो ये टाइटल बार के राइट साइड में दाईं तरफ होते हैं। ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए है। इसके बाद में मेन्यू बार, जो ट्रिक हमारा SST है ना, तो टाइटल बार के ठीक नीचे होता है। टाइटल बार के ठीक नीचे आप देखना मेन्यू बार होता है, जिसमें file button, office button, home, insert, home के भी कॉमा लगाना, home, insert, page layout, references, mailing, review, view, ये सब उसमें ऑप्शन होते हैं। आप देखे होंगे। ये सब प्रश्न पूछे जाएंगे। ऐसा पूछ लेगा कि मेलिंग, रिव्यू, व्यू ये किस में होता है, तो मेन्यू बार में होता है। मेन्यू बार कहाँ होता है, तो टाइटल बार के नीचे होता है, ठीक है। रिबन ये मेन्यू बार के भी ठीक नीचे, लाइन से चलना है, लाइन से भी याद करना है ताकि याद इजी पड़ेगा। एक होता है रूलर बार। रूलर बार क्या है, ये पेज मार्जिन को सेट करने के लिए होता है। आप पेज का मार्जिन जो होता है, चारों ओर का मार्जिन पेज का, जैसा ये हेडर फुटर भी लगाते हैं अपन इसके, तो इनमें आपको कैसे सेट करना है, तो पेज मार्जिन को सेट करने के लिए होता है। वर्ड विंडो में दो तरह के रूलर होता है, एक हॉरिजॉन्टल रूलर बार और एक वर्टिकल रूलर बार, और इनके बीच में एक ऑप्शन खुलता है टेक्स्ट एरिया, जहां अक्षर या शब्द को टाइप किया जाता है। इस टेक्स्ट एरिया के ऊपर तो ये होता है और नीचे ये होता है, ध्यान रखना। ये रूलर बार होता है, आपने कभी देखा भी होगा। एग्जाम प्रश्न क्या आएगा कि रूलर बार किस काम आता है, तो पेज मार्जिन को सेट करने के लिए रूलर बार का प्रयोग किया जाता है। वर्ड विंडो में दो तरह के रूलर होते हैं, हॉरिजॉन्टल रूलर बार और वर्टिकल, ठीक है ना। और उनके बीच में टेक्स्ट एरिया होता है, जो अपन किसी भी वर्ड को, शब्द को टाइप करना है, टेक्स्ट एरिया में अपन जाते हैं। ये सब प्रैक्टिकल सेशन है। स्क्रॉल बार तो आप जानते हैं, स्क्रॉल करना, ये स्क्रॉल करना वैसे तो पेज के यहाँ होता है, आपने देखा होंगे यहाँ पर छोटे छोटे ऐसा बने होते हैं, उसको क्लिक कर लो, चाहे ऐसे खींच के ले जाओ, यहाँ पर भी होता है, उसको खींच के नीचे ले आओ, देखेंगे स्क्रॉल बार, या फिर जो माउस है इसको ले जाके माउस वाले बीच से भी खींच सकते हैं, तो ये स्क्रॉल बार होता है। स्टेटस बार ये टास्क बार के ठीक ऊपर और स्क्रॉल बार एरिया, स्क्रॉल बार या फिर टेक्स्ट एरिया के ठीक नीचे होता है। इसके राइट बटन पर प्लस का चिन्ह होता है, लेफ्ट बटन माइनस का चिन्ह होता है। प्लस का मतलब है जूम इन, स्क्रीन बड़ी हो जाएगी अगर आप प्लस का बटन दबाओगे स्टेटस बार में, और अगर माइनस दबाओगे तो जूम आउट यानी स्क्रीन छोटी हो जाएगी। लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ लिख दी है मैंने, वो है MS word में मैक्सिमाइज जूम कितना परसेंट हो सकता है। ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया, तो 500% मैक्सिमाइज कर सकते हो आप, किसी भी वर्ड को जूम कर सकते हो बड़ा, और मिनिमाइज करते हो 10%, ये परसेंट याद कर लेना, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। न्यूनतम जूम 10% है और अधिकतम जूम जो है, मैक्सिमाइज का मतलब क्या हो गया, अधिकतम यानी हाईएस्ट जो है वो आपके हो जाएगा 500%।
और अब हम बात करते हैं भाई होम टैब की। सुना होगा ये तो होम टैब है। होम टैब होता है MS word में कट व कॉपी किए गए object like image, size, text, जो भी एक्सेट्रा, उनको अस्थायी रूप से क्लिपबोर्ड में सेव किया जाता है होम टैब में। इसमें आपके सामने ये ऑप्शन खुलेंगे, कट, कॉपी, पेस्ट और फॉर्मेट पेंटर। इसकी शॉर्ट ट्रिक भी साइड में मैं लिखता गया हूँ, जितनी कोशिश आपको रिकॉल कर ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करना है। किसी भी चीज़ को कट करने का मतलब क्या है, यहाँ से उठा के अगर आप कहीं कट करके लेके जा रहे हो तो वो परमानेंट वहाँ से उठ के चली जाएगी। कॉपी का मतलब है जहाँ से कॉपी कर रहे हो वो वहाँ पर भी रहेगी, प्लस जहाँ लेके जा रहे हो वहाँ पेस्ट भी हो जाएगी। लेकिन कट एज it is जड़ से जाती है, कॉपी दोनों जगह रहती है। पेस्ट की शॉर्टकट की है मतलब उसको वहाँ पर छापना, यहाँ से उठा के वहाँ ले जाना, Ctrl+V। एक होता है फॉर्मेट पेंटर, जिसकी शॉर्टकट ट्रिक है Ctrl+Shift+V, तो आपके फॉर्मेट पेंटर खुल जाएगा। जब वो माउस का कर्सर है ब्रश बन जाता है, देखा होगा अगर आप Ctrl+Shift के साथ में वी दबाओगे तो माउस का जो कर्सर है, जो एरो जैसा बना होता है, वो ब्रश की तरह काम करने लग जाएगा। हालांकि मैंने नीचे लिख दिया होगा I think कि फॉर्मेट पेंटर पर क्लिक करते ही माउस पॉइंटर जो है वो पेंट ब्रश के रूप में चेंज हो जाता है, जिसे पेंट किया जाता है वो ब्रश बन जाता है। कब? जब आप Ctrl+Shift+V दबाओगे तो फॉर्मेट प्रिंटर नाम आ गया, my mistake, format painter, paint करना, और ब्रश की तरह खुल जाएगा। अब एक इसके अंदर, अच्छा सुनो ये चीज़ें क्या बता रहा हूँ मैं कि होम टैब में क्या क्या ऑप्शन आते हैं। होम टैब में 1 2 3 4 4 बातें तो ये खुलती है। कभी होम टैब को खोल लेना, कट कॉपी पेस्ट फॉर्मेट, ये आपको ऑप्शन वहीं खुलते हैं। पांचवा होम टैब में आपको मिलेगा फॉन्ट। फॉन्ट का मतलब साइज कम ज़्यादा करना फॉन्ट वाली। इस फॉन्ट की शॉर्ट ट्रिक है, शॉर्टकट की है Ctrl+Shift+F, ये आपके फॉन्ट हो जाएंगे। फॉन्ट को टाइप फेस या फॉन्ट फेस भी कहते हैं, ये इसकी शब्दावली है। एग्जाम्पल ये याद कर लेना भाई, फॉन्ट के अंदर कितने कितने शेप या स्ट्रक्चर डिजाइन होती है, तो मतलब लिखने की तरीका, तो कैम्ब्रिया, कैलब्री, अराइल या फिर अराइल ब्लैक, अराइल नेरो और टाइम्स न्यू रोमन, ठीक है ना। ये वेरी सिलेक्टेड एग्जाम्पल है जो फॉन्ट में काम में लिए जाते हैं। फॉन्ट साइज के लिए देखो, वो तो फॉन्ट खोलने के लिए सेम टू सेम ट्रिक है, Ctrl+Shift के साथ P खोल देना, P आ जाएगी फॉन्ट साइज। फॉन्ट साइज कैसे, कि फॉन्ट साइज की कुछ थ्योरी भी है कि फॉन्ट साइज को PT यानी पॉइंट्स में मापा जाता है। MS word में फॉन्ट साइज न्यूनतम तो 1 हो सकती है और अधिकतम कितने, 1638 हो सकती है, न्यूनतम 1 हो सकती है। फॉन्ट स्टाइल आपने देखी होगी, जैसे आप करना चाहते हो वहीं पर उसी में आपके होम टैब में खुलता है, नीचे नंबरिंग होती है, तो लास्ट तो एक होती है और आग ज़्यादा से ज़्यादा 1638 तक हो सकती है। और उसमें भी चार तरह की शेप है, फॉन्ट स्टाइल है, जिसमें बोल्ड कर सकते हो। बोल्ड का मतलब है जैसे किसी वर्ड को गहरा करना, थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा कर देना। इटैलिक का मतलब थोड़ा तिरछा कर देना, ऐसा तिरछा हो जाएगा उससे। रेगुलर का मतलब सीधा फ्लैट जैसा नॉर्मल रेगुलर है। और बोल्ड प्लस इटैलिक, बोल्ड भी हो जाएगा, इटैलिक भी हो जाएगा। तो ये सारे वर्ड हैं जो फॉन्ट स्टाइल अपन चार प्रकार की कोई सी भी कर सकते हैं। और ये कुछ शॉर्ट ट्रिक की है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबस्क्रिप्ट को अगर आपको दबाना है तो कंट्रोल प्लस और बराबर का साइन लगाना है, और कंट्रोल प्लस शिफ्ट के साथ में प्लस प्लस दबाना है। सुपरस्क्रिप्ट करना हो तो वो तो सबस्क्रिप्ट है, ये सुपरस्क्रिप्ट करने के लिए ये ट्रिक है। ग्रो फॉन्ट करने है तो कंट्रोल प्लस ये ग्रेटर देन का साइन लगाना है, और श्रिंक फॉन्ट में less than, control plus less than का साइन लगाना है। और चेंज केस करने हैं आपको तो शिफ्ट के साथ में F3 press करो तो आपके सामने 5 प्रकार के केस खुल जाएंगे। कौन कौन से? Sentence case, lower case, upper case, capitalise each word और टॉगल केस। इनमें से कोई सा भी अपन चाहे जो कर सकते हैं, ठीक है, कोई भी। और जैसे ये है एक बहुत ही गजब की काम आएगी यहाँ पे, कंट्रोल प्लस स्पेस बार, जो स्पेस बार होता है ना, कंट्रोल प्लस स्पेस बार दबा दो तो जो जो आपने फॉर्मेटिंग की है और डिज़ाइन की है उस फॉर्मेटिंग उस पेज पर जो जो की है वो सब की सब क्लियर हो जाएगी अगर आप कंट्रोल के साथ में स्पेस बार दबा देते हो तो, ठीक है, तो क्लियर फॉर्मेटिंग हो जाएगी, ये चीज़ है। इसके अलावा लाइन एंड पैराग्राफ स्पेस, तो इसमें देखो वैसे तो ये बाय डिफ़ॉल्ट का मतलब है पहले से ही निर्धारित, तो बाय डिफ़ॉल्ट तो लाइन स्पेस जो होता है वो 1.15 होता है, ठीक है, जिसमें अपन कंट्रोल प्लस 5 दबा देंगे तो वो नॉर्मल लाइन स्पेस बन जाएगा जिसमें लाइन में स्पेस है। और सिंगल लाइन स्पेस देखें तो अगर आपको करना है किसी पैराग्राफ में तो कंट्रोल प्लस 1 दबाना है, डबल करना है तो कंट्रोल प्लस 2 और 1.5 1.15 जो कि बाय डिफॉल्ट होता है पहले से ही, तब आपकी शॉर्टकट रही है कंट्रोल प्लस 5। ये जरूर ध्यान रखें, अगर अपन कोई लाइन लिख रहे हैं, पैराग्राफ लिख रहे हैं, उसे बीच में स्पेस देना है तो कितना देना है, एक लाइन का देना है, दो लाइन का देना है, DS सवा लाइन का जो ऑलरेडी होता है, तो इन सब की शॉर्टकट ट्रिक है। कोई भी चीज़ को फाइंड करना है तो कंट्रोल प्लस F दबा दो और गो टू कंट्रोल प्लस G या फिर F5 दबा दो, मतलब डॉक्यूमेंट को किसी विशेष स्थान पर आपको पहुंचाना है, कहीं स्पेसिफिक प्लेस जगह पहुंचाना है तो आप या तो F5 दबा दो या फिर आप कंट्रोल के साथ में G दबा दो। रिप्लेस करना है तो कंट्रोल प्लस H बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब कोई चीज़ को वापस से लाना, अक्षर को हटाकर अन्य अक्षर लिखना, उसकी जगह लिखना। भाई जैसे कि यहाँ पर कोई अपन लिख दिया कि रमेश, वहाँ पर अपन को कुछ रमेश में ई के हटा के वहाँ पर कुछ लिखना है तो वो ये कंट्रोल प्लस S दबा देंगे।
सिलेक्ट ऑल तो जानते ही हो, Ctrl+A दबा दो, पूरी की पूरी चीज़ आपकी क्या हो जाएगी, सिलेक्ट हो जाएगी। और इसके बाद में इंसर्ट टैब खुलती है। इंसर्ट टैब में कौन कौन से ऑप्शन को, ये जो जितने में नंबरिंग करी है ये सब ऑप्शन है, ठीक है। ऑप्शन कौन कौन से हैं, एक तो होता है पेज ब्रेक, एक होता है आपका टेबल्स खुलेगी, जो अपने पावर पॉइंट में अपने टेबल्स का यूज करते हैं, लेकिन ये टेबल आपने ऊपर देखी हो, डिफरेंट डिफरेंट रंग कलर की टेबलें बनी बनाई होती है, 3 खड़ों की, 2 खड़ों की टेबलें देखी होगी आपने अगर एक कभी खोली हो तो। पेज ब्रेक, नेक्स्ट पेज पर जाना, पेज ब्रेक में टेबल्स में आपके MS word में अधिकतम 63 कॉलम हो सकते हैं। अगर टेबल आप वो जो लेते हैं उसमें 63 कॉलम, ये फैक्ट ज़्यादा आते हैं कि MS word में अधिकतम कितने कॉलम टेबल में हो सकते हैं, 63। और रो कितनी हो सकती है, रो हो सकती है 32,000 है कि 32,767, ठीक है, 32,767 और 63 है कॉलम। इसके अलावा दो जबरदस्त नोट मैंने आपके लिए लिखे हैं, ये बहुत ज़्यादा सीधे सीधे फैक्ट हैं। रो और कॉलम आपस में मिलकर आयताकार बॉक्स बनता है, जिसे कंप्यूटर की भाषा में सेल बोला जाता है। ये चीज़ें ज़रूरी है तो बहुत बेसिक, लेकिन इनसे डायरेक्ट प्रश्न आता है कि रो और जो ये कॉलम आपस में जब मिलते हैं तो इनकी जो एक बनती है इससे क्या बोला जाता है, ये एक चौकड़ी जो बनती है उसे सेल बोला जाता है। ये अपन एक्सेल के अंदर जब मार्कशीट वगैरह तैयार करते हैं तो उसमें फॉर्मूले भी ऐसे लगाते हैं, तो ध्यान रखना। हालांकि जब अपन एक्सेल पढ़ेंगे, पावर पॉइंट पढ़ेंगे तो बहुत सारी बातें और जानोगे। तो रो व कॉलम मिलकर आयताकार बॉक्स बनता है, उसे सेल कहते हैं। और सेल सारे मिलके, जैसे ये सेल एक सेल हो गई, फिर ये एक सेल हो गई, सारे सेल ऐसे मिलके सेलों का ग्रुप जो होता है, सेलों के समूह को टेबल कहते हैं। ये ध्यान रखना। एक सेल से आगे की सेल में जाने के लिए टैब तथा पिछली सेल में जाने के लिए शिफ्ट प्लस टैब का प्रयोग किया जाता है। ये वेरी इजी ट्रिक बन जाएगी आपके, मतलब शॉर्टकट की बन जाएगी। हाइपरलिंक के लिए Ctrl+K हमेशा ब्लू कलर का होता है, ध्यान रखें, हाइपरलिंक हमेशा ब्लू रंग में दिखेगा, वो हाइपरलिंक होता है। हालांकि भी प्रैक्टिकल करके दिखा देता मैं, लेकिन कोई बात नहीं, मेरे हिसाब से आप कंप्यूटर साइड में लेके चला रहे हो तो ईजिली समझ में आ जाएगा, वरना फिर भी डाउट हो तो कभी आपको प्रैक्टिकल करके भी दिखा देंगे। हेडर फुटर प्रत्येक पेज पर बाय डिफॉल्ट का मतलब है पहले से ही, बाय डिफॉल्ट का मतलब क्या होता है, पहले से ही हेडर फुटर का जो मार्जिन है वो 0.5 इंच का होता है हेडर फुटर में। ये प्रश्न बहुत बार आया हुआ है, मैं टेस्ट में भी लूंगा आपके कि हेडर फुटर में बाय डिफॉल्ट पेज मार्जिन कितना होता है, तो 0.5 होता है। जैसे पेज होता है ना उसका मार्जिन सेट करना, और पेज लेआउट में पेज मार्जिन होता है, और इससे करते हैं अपन पेज लेआउट में अपन पेज मार्जिन सेट करते हैं। ये जब ऑप्शन खोलेंगे आप तो पेज मार्जिन खुलेगा। पेज मार्जिन का निर्धारण हमेशा इंच में होता है, ये प्रश्न भी आया हुआ है, इंच में होता है, मिलीमीटर mm में होता है, सेंटीमीटर में होता है। तो ध्यान रखें मार्जिन का, पेज मार्जिन का निर्धारण हमेशा इंच में होता है। बाय डिफॉल्ट मतलब पहले से ही, बाय डिफॉल्ट टॉप व बॉटम मार्जिन 1 इंच होता है।
और बाय डिफॉल्ट लेफ्ट और राइट मार्जिन 1.25 इंच होता है, ठीक है। और यहाँ पर जो अपने बात की थी ये है हेडर फुटर में जो मार्जिन होता है वो 0.5 इंच का होता है। तो तीनों में ध्यान रखना, हेडर फुटर में 0.5, पेज लेआउट में पेज मार्जिन 1 होता है, और कब टॉप और बॉटम का, और लेफ्ट और राइट का कितना होता है 1.25, मतलब 1.25 इंच होता है। ये पेज मार्जिन का मामला हो गया जो पेज लेआउट में मिल जाएगा। ओरिएंटेशन की बात करें तो ओरिएंटेशन दो प्रकार का होता है, पोर्ट्रेट और लैंडस्केप, ठीक है ना, आधा टेढ़ा सीधा वो वाली चीज है। और रेफरेंसेज में इंसर्ट फुट नोट्स और इंसर्ट एंड नोट्स, उसकी शॉर्टकट की याद कर लेना, Ctrl+Alt+F और Alt+Ctrl+D, ये ध्यान कर लेना, ठीक है ना। ये शॉर्टकट ट्रिक है। इसमें एक ट्रिक भी बहुत बार पूछी गई है, तो ये ट्रिक बनाई है आपके लिए। क्या ट्रिक है कि फुट पर केप, फुट पर केप का मतलब है कि फुट नोट्स के लिए फुट पर केप, CAF मतलब केफ याद कर लेना, Ctrl+Alt+F, क्योंकि बड़ा घूमता है मामला वहां पर। एंड नोट में क्या थी या फिर फुट नोट में क्या थी शॉर्टकट की, तो ध्यान रखें इसका ट्रिक है फुट पर कैप मतलब जूते पर कैप ऐसा मान लो, तो कैप का मतलब है कंट्रोल, सी का मतलब कंट्रोल, ए का मतलब ऑल्ट, एफ का मतलब हो गया एफ, और फुट नोट्स की हो गई। और एंड में कैड, लास्ट में कैड, तो CAD मतलब इसमें ऑल्ट सी कंट्रोल और डी है, तो याद रह जाए। कुल मिला के अपन को एक वर्ड भी याद रह गया तो वैसे दूसरा तो ऑटोमेटिक रह जाएगा। मेल भेजना सुना होगा, मेलिंग, तो उसमें मेल मर्ज होता है। मेल मर्ज का मतलब है इसमें माध्यम से एक ही पत्र को अनेक व्यक्तियों को एक साथ मेल भेजना, ठीक है। ये भी दो प्रकार के डॉक्यूमेंट से मिलकर बनी होती है मेल मर्ज भी। एक मास्टर या मेन डॉक्यूमेंट जो सभी के लिए समान सूचना अगर भेजनी हो तब यूज करते हैं, और सोर्स डॉक्यूमेंट में उसका एड्रेस लिखा जाता है, भेजने वाले का एड्रेस या फिर पता मान लो। अब रिव्यू टैब देखे होंगे आपने, रिव्यू टैब खोलते हैं तो उसमें कुछ प्रोफिंग खुलता है। प्रोफिंग सेक्शन में क्या आता है, जिसमें आप खोलेंगे जैसे ही तो स्पेलिंग और ग्रामर क्या खुलेगा। स्पेलिंग एंड ग्रामर मिस्टेक अगर आप कर रहे हैं तो स्पेलिंग अगर आपकी कोई गलत लिखी है आपने तो रेड कलर की नीचे लाइन आ जाएगी, ध्यान रखें, वेरी इंपॉर्टेंट बात है ये। अगर स्पेलिंग गलत है तो रेड कलर की लाइन आएगी। और ग्रामेटिकली अगर आप रॉन्ग है, ग्रामर जैसे कि सेंटेंस ही ग्रामेटिकली गलत लिखा है आपने व्याकरण की भाषा में, तो हरे रंग की नीचे लाइन खुलती है, इसे प्रोफिंग मतलब प्रोफिंग वाला सेक्शन में खुलता है। और अगर नीले रंग की जो अपने पीछे पढ़ लिया था, अगर रंग की लाइन नीचे आती है, भाई जैसे कोई शब्द लिखा हुआ है, सपोज रिसर्च लिखा हुआ है, रिसर्च के नीचे रेड कलर की लाइन है, it means spelling गलत है। और अगर एक सेंटेंस है रिसर्च is my ऐसा कुछ करके, तो और उस पर रंग अगर हरे रंग की लाइन है, इसका मतलब वो सेंटेंस में व्याकरण ग्रामेटिकली गलत मिस्टेक है। और अगर वो ब्लू रंग का है तो इसका मतलब वो हाइपरलिंक की इश्यू है, मिस्टेक है। ये चीज़ें ध्यान रखें, रिव्यू टैब के अंदर अलग अलग कलर का अलग अलग मिस्टेक का पता लगाना होता है। किसी भी चीज़ को रिसर्च करने के लिए ऑल्ट प्लस क्लिक, ठीक है ना, ये शॉर्टकट की है।
और Shift plus F7 से क्या करते हैं कि सिलेक्ट शब्दों के समान अर्थ वाले मिलते जुलते शब्दों के पर्यायवाची में पानी मदद करता है। कुछ सिलेक्टेड वर्ड्स निकालने के लिए अपन Shift plus F7 का यूज कर सकते हैं। और फिर आ जाती है व्यू टैब। व्यू टैब के अंदर जो व्यू टैब है वो 5 प्रकार के व्यू टैब होते हैं भाई, वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा गया है कि MS word में व्यू टैब कितने प्रकार के होते हैं, तो MS word में व्यू टैब 5 प्रकार के होते हैं। Print layout view, draft view, outline view, web layout view और फुल स्क्रीन रीडिंग व्यू, ठीक है। और ये साइज तो मैंने वैसे बता दी थी दो तो, लेकिन इसमें एक चीज और जोड़नी थी, standard zoom size 100%, minimise zoom size 10% और मैक्सिमम जूम साइज 500%। हालांकि वर्ड और एक्सेल और पावर पॉइंट में फिर अलग अलग होती है, वहां पर और लिखा के फिर तीनों कंसाइज करके बताऊंगा तब मजा आएगा। मतलब अपने MS word अभी पढ़ा है, इसकी कुछ सिलेक्टेड इकट्ठी मैंने शॉर्टकट किए आपके लिए, इकट्ठे किए जो पहले मैंने आपको पढ़ाई भी है, लेकिन इस सेशन में हम फिर जोड़ रहा हूँ, उनको भी आपको देखना, रिवाइज करना, तब जाके MS word complete होगा। इसके बाद में आपके पावर पॉइंट का अलग वीडियो आएगा और एक्सेल का, एक्सेस का अलग वीडियो आएगा, ठीक है ना। आज अपना MS word complete हुआ है। कोई भी डाउट हो, एनी क्वेरी हो तो आप कमेंट कर देना। और अभी जो आपको है, पहले अपन को ये चीज़ और देखनी है शॉर्टकट की, उसके बाद में सेशन अपना कंप्लीट होगा। तो आओ फिर पहले अपन MS word की शॉर्टकट की देखते हैं। काफ़ी तो आपको लर्न है। अच्छा सुनो, इसमें भी एक तरीका और है, जो शॉर्टकट आपकी पहले से जानते हो उसको टिक कर लो कि इसका मुझे पहले से पता है, यस ये भी पता है, ये भी पता है, ये भी पता है। जो 15-20 पीछे बच जाती हैं उनको बस रोज रिवीजन करते रहना भाई। जैसे Ctrl+A है, कंट्रोल के साथ में ए को दबाओगे अगर आप, तो सिलेक्ट ऑल, जो भी चीज लिखी हुई है पूरी की पूरा पेज का पेज ही सिलेक्ट हो जाएगा। सिलेक्ट ऑल करना है अगर आपको तो Ctrl+A दबा दो। अगर आपको बोल्ड करना है, कोई शब्द लिखे हैं उनको गहरे करना है, डार्क करना है, तो Ctrl+B। जैसे इटैलिक करना है, इटैलिक हम तिरछे करना है, जैसे सीधे लिखे तो टेढ़े करना है तो Ctrl+I। वैसे ही बोल्ड करना है तो Ctrl+B। अगर आपको कंटेंट को कॉपी करना है, कॉपी का और कट का बड़ा फर्क है। कॉपी का मतलब होता है कि जैसे यहां पर कोई चीज लिखी हुई है, सपोज मैंने ये लिख दिया 3 4 जो भी, इसको यहां से कॉपी करके आपने यहां पर पेस्ट किया, यहां पर पेस्ट किया, तो ये यहां पर भी रह जाएगा और यहां पर भी चला जाएगा। ये तो होता है कॉपी। लेकिन एक होते हैं तो कॉपी बता दिया मैंने, ठीक है, जो यहां पर भी है और यहां पर भी जैसा था वैसा रह गया। एक होता है सपोज ये, इसमें मैं लिख दिया KAB, और ये रहा क, ए और बी। यहां से अगर आपने कट किया, कट का मतलब है यहां से अगर कट करोगे तो ये चीज यहां से कट हो जाएगी और यहां चली जाएगी, मतलब यहां अब नहीं रहेगी। जबकि कॉपी में दोनों जगह रहती है। कॉपी की शॉर्टकट की होती है Ctrl+C, जबकि कट की शॉर्टकट की होती है Ctrl+X। ये ध्यान रखना, Ctrl+ क्या होती है, X। ये ध्यान रखना, जो मैं आगे लिखवा दूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी मैंने आपकी सुविधा के लिए और याद करने में आसान रहे इसलिए मैंने ABCD के सीक्वेंस से लिख दिया। तो C copy है, कंट्रोल के साथ में D दबाते हो तो ओपन फॉन्ट डायलॉग बॉक्स, जिसमें फॉन्ट लिखते हैं अपन, वो पूरा डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। Ctrl+E में सेंटर में चले जाओ, कोई पैराग्राफ लिख रहे हो आप, वो थोड़ा आगे पीछे टेढ़ा, उसको आपको बीचों बीच लाना है पेज के, है ना, तो बिल्कुल सेंटर में चले जाओ, Ctrl+E दबा दो, सेंटर में आ जाओगे, बीच में आ जाओगे, लेफ्ट में जगह छूट जाएगी, राइट में जगह छूट जाएगी, बीच में आ जाओगे। Ctrl+F का मतलब है फाइंड, कोई चीज आपने सेव कर रखी है उसको पाना चाहते हो, फाइंड का मतलब पाना चाहते हो, ढूंढना चाहते हो, तो Ctrl+F दबा दो। Ctrl+G, इस G का मतलब है गो टू, गो टू का मतलब है डॉक्यूमेंट में सीधे किसी पेज या लाइन में जाना है सीधा, तो Ctrl+G, जिसमें आपको डायरेक्ट डॉक्यूमेंट में किसी पेज या किसी लाइन में जाना वहां पहुंच जाओगे जहां पर कर्सर पहले से था। और Ctrl+H का मतलब है रिप्लेस, H का मतलब हटाना, भाई H का मतलब होता है और है का मतलब हटाना, ठीक है ना, है का मतलब क्या होता है, हटाना, तो H का मतलब है, है ना, कि आ रहा है। अपन शॉर्ट लिखते हैं व्हाट्सएप लैंग्वेज में, H का मतलब है होता है, है मतलब हटाना, रिप्लेस करना, किसी चीज को वहां से हटा के किसी दूसरे को लाना। आई का मतलब मैंने आपको अभी बता दिया था इटैलिक, भाई जैसे अभी जैसे ऐसे लिखा मैंने लेफ्ट, है ना, अगर आपको इसको सिलेक्ट करके इटैलिक करोगे तो ये थोड़ा ऐसा हो जाएगा, टेढ़ा हो जाएगा ऐसा लेफ्ट, है ना, मतलब टेढ़ा करने के लिए, इटैलिक करने के लिए, और थोड़ी अच्छी खूबसूरत भी लगता है आपने अगर कभी यूज़ किया हो तो। कंट्रोल के साथ में जैसे बी दबाए तो बोल्ड हो गया, आई किससे इटैलिक हो गया, थोड़ी लैंग्वेज टेढ़ी हो जाएगी, ऐसा सीधा लिखा हुआ था ना टेढ़ा हो जाएगा। Ctrl+J का मतलब है बराबर जस्टिफाई करना, बराबर, जिसमें लेफ्ट और राइट अलाइनमेंट सेट किया जाता है। पैराग्राफ जब लिखते हैं अपन तो इधर भी बिल्कुल एक्यूरेट सीध में आए और इधर भी सीध में आए, justify, Ctrl+J। Ctrl+K hyperlink, जो हेडर फुटर में जो पेज लिखते हैं अपन उसमें हाइपरलिंक सेट करते हैं। L का मतलब लेफ्ट अलाइन और आगे पढ़ाऊंगा R, R का मतलब राइट अलाइन। अगर आपको पैराग्राफ लिख रखा है आपने और यहाँ कोई बातें लिख रखी है उसको लेफ्ट में खिसकाना है तो Ctrl+L, right में खिसकाना है तो Ctrl+R, वो आगे लाइन वाइज लिख रखा है तो आगे R जब आएगा तब आपको पता लग जाएगा। बड़ी काम की चीज है भाई ये, बहुत इंपॉर्टेंट भी है और बहुत पूछा भी जाता है। और एक आएगा Ctrl+T, वो भी बड़ा काम का है।
Control+M का मतलब है इंक्रीज इंडेंट, यानी आपको इंडेंट को अगर बढ़ाना है, भाई जैसे कोई लाइन लिखी इसको आपको थोड़ा सा बढ़ाना है, इंडेंट को बढ़ाना है तब काम आएगा। और शिफ्ट Control+Shift+M तब आप इंडेंट को घटाओगे, इंडेंट कम हो जाएगा इससे। जब पैराग्राफ लिख रहे हो, कोई लाइन लिख रहे हो, उस इंडेंट को आपको बढ़ाना है, मतलब आपने जैसे एप्लीकेशन लिखते हैं अपन, तो सेवा में लिख दिया, आगे स्पेस छोड़ दिया, इंडेंट बढ़ा दिया, मतलब जगह छोड़ दी, फिर कभी कम कर दी, ये सब बातें करने के लिए, क्योंकि बार बार अपने ऐसा कर नहीं सकते, तो इन शॉर्टकट की से बड़ा जल्दी लिख सकते हैं। कभी यूज करना ऑटोमेटिक पता लग जाएगा। शब्द यही रहा है, एग्जाम ये आएगा, इंक्रीज इंडेंट के लिए कौन सी शॉर्टकट की है, Control+M। Control+Shift+M से क्या होता है, तो इंडेंट घट जाता है, डिक्रीज, इंक्रीज मतलब बढ़ना, डिक्रीज मतलब घटना। कंट्रोल के साथ में अब एन दबाते हो उसमें न्यू डॉक्यूमेंट खुल जाता है, और Control+O दबाते हो तो ओपन, यानी कि पहले से कोई फाइल अगर सेव है तो ओपन हो जाती है। और P का मतलब तो प्रिंट होता है, आप जानते हो, Control+P और प्रिंट हो जाता है। ये इंडेंट को बिल्कुल समाप्त करना है कि न तो इधर खिसकाना इधर खिसकाना, ना कोई जगह छोड़नी, इंडेंट समाप्त या कम करना, तो Control+Q। और आर मैंने आपको पहले ही बता दिया था, Control+R का मतलब है राइट अलाइनमेंट सेट करना, और S का मतलब है कोई डॉक्यूमेंट को सेव करना। बड़ी काम की चीज़ है, बार बार S दबाते रहो, फाइल लिखते टाइप करते जा रहे हैं, काफ़ी सारे कंटेंट सेव हो गया, सीधा Control+S दबा दो, सेव हो जाएगा। ठीक है, ओके। ये है T, increase hanging indent. इसमें क्या होता है, सपोज एक पैराग्राफ लिखा हुआ है, है ना, जैसे M था ना वैसे ही यहाँ आपने लिखा सेवा में, ये लाइन लिखी, फिर यहाँ और भी कुछ लिख रखा होगा आपने, इस लाइन को आप नहीं हटाना चाहते, बाकी पूरा पैराग्राफ को आप ऐसे सरकाना चाहते हो, तो ये Control+T बड़ा काम का है। एक लाइन छोड़ देगा, नीचे वाले खिसका देगा, फिर एक लाइन अगर छोड़ना हो थोड़ा नीचे से आ जाओ उसको सरका देगा, तो ये Control+T है, इंक्रीज हैंगिंग, बड़ा काम का है, बड़ा मजा आता है, बहुत हेल्प करता है पैराग्राफ लिखने टाइम कभी लिखना। जैसे Control+U का मतलब है अंडरलाइन करना, जैसे B का मतलब बोल्ड कर दिया, इटैलिक मतलब टेढ़ा कर दिया, यू से अंडरलाइन कर दिया, नीचे अंडरलाइन कर देंगे शब्दों के। और ये V, Control+V का मतलब है किसी चीज को आपने कॉपी किया और पेस्ट करना है उसको कहीं ले जाके, तो Control+V। Control+W इसमें विंडो क्लोज, समाप्त। और Control+X तो मैंने आपको पहले बता दिया था, बड़ी काम की तीनों जोड़ा है, ये तीनों जोड़ा है। Control+X का मतलब है कट करना, वहां से परमानेंटली कहीं कट हो जाएगी तो वहां से जहां ले जाके पेस्ट तो कर दोगे लेकिन वहां नहीं बचेगी फिर वो। मतलब देखो कि Control+C किया तो कॉपी हो गया, और आपने Control+V करके इसको पेस्ट कर दिया, तो वो जहां से आपने कॉपी किया था वहां भी रहेगा और लेके गए वहां पर भी रहेगा। लेकिन आपने Control+X कर दिया तो यहां से डेटा कट गया, और फिर आपने Control+V किया तो वहां पेस्ट हो जाएगा, बट यहां से परमानेंटली कट जाएगा।
Control plus Y का मतलब है रीडू करना, सेम उसी चीज को वहीं वापस डालना, बार बार रीडू करना। और अंडू होता है गलती से कोई चीज आपसे हट गई, वापस लाऊं या तो कंट्रोल प्लस जेड दबा दो, वापस आ जाएगी। तो XYZ का बड़ा तगड़ा यूज है। ये A to Z आपकी ABCD हो गई भाई। ये बड़े छोटे छोटी चीजें बड़ी काम की है। अगर आपको फॉन्ट साइज को इंक्रीज करना है, इंक्रीज फॉन्ट साइज, तो कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस ये ग्रेटर देन वाला साइन, ठीक है, और या फिर कंट्रोल प्लस ओनली फॉर इस साइन से भी काम चल जाएगा। इसमें आपकी जो फॉन्ट साइज है, जो अक्षर है अक्षर, उसकी साइज बढ़ जाएगी। या फिर आप कम करना चाहते हो तो कंट्रोल प्लस शिफ्ट के साथ में आप ये वाला साइन दबा दो, इधर वाला, या फिर कंट्रोल प्लस ये दबा दो तो भी आपका डिक्रीज फॉन्ट साइज हो जाएगा, फॉन्ट साइज कम हो जाएगा, ठीक है, मतलब छोटा हो जाएगा। कंट्रोल प्लस ये ब्रैकेट जैसा साइन लगाओगे तो फॉन्ट साइज एक एक पॉइंट बढ़ेगा, एक एक पॉइंट बढ़ेगा। या फिर ये लगाओगे तो फॉन्ट साइज एक एक पॉइंट घटेगा। बड़ी काम की चीजें हैं। हालांकि वैसे तो मैंने फंक्शन की पूरी 12 की पारे आपको पढ़ा रखी है, शायद पार्ट 3 में पढ़ाई होगी, लेकिन F8 का बड़ा तगड़ा यूज है एक। हालांकि मैंने शॉर्टकट की अलग से बनाया है, और भी शॉर्टकट की एक आधी और मुझे याद आएगी तो मैं जब आपको MS word पढ़ाऊंगा तब और लिखवा दूंगा। लेकिन लगभग ये काम की लगभग 95-99% आपकी कवर हो गई। कोई एक आधी अगर कोई बच रही हो तो अपन MS word के टाइम पर और जोड़ लेंगे। F8 को अगर आप दो बार दबाते हो तो कोई भी वर्ड या टेक्स्ट क्या हो जाता है, सिलेक्ट हो जाता है। लेकिन अगर आप तीन बार दबाते हो F8 को तो पैराग्राफ या पूरी की पूरी लाइन सिलेक्ट हो जाती है। कभी करके देखना, ये सारी शॉर्टकट की आप इस्तेमाल करना कीबोर्ड में, बड़ा मजा आएगा, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। और कंट्रोल प्लस 1 अगर दबाते हो आप तो सिंगल लाइन का स्पेस हो जाएगा, 2 दबाते हो तो डबल लाइन का स्पेस हो जाएगा, 5 दबाते हो तो 1.5 लाइन का स्पेस, 1.5 1.5 लाइन्स, हाँ 1.5 लाइन का स्पेस हो जाएगा, 1.5 लाइन बोलते हैं उसको। एंटर दबाते हो तो पूरा पैराग्राफ चेंज, शिफ्ट के साथ में एंटर दबाते हो तो लाइन चेंज, एक लाइन के नीचे वाला लाइन में अगर आना हो तो शिफ्ट के साथ एंटर दबाओ। कंट्रोल के साथ में एंटर दबाओगे तो पेज ब्रेक, मतलब एक पेज का ब्रेक, एक पेज छोड़ दिया अगले पेज में चले गए, है ना, कि चलो भाई इस पेज को छोड़ता हूं, कभी कोई चीज और डाल लूंगा। ये अपन जब खुद के नोट्स बनाते हैं कंप्यूटर में तब बड़ी काम की चीज है। कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस K तो change all case in small letter, सारे के सारे पूरे पैराग्राफ में जितने भी वर्ड लिखे थे वो छोटी ABCD में हो जाएंगे, स्मॉल लेटर में चले जाएंगे। और control plus shift plus A for apple, तब सारे के सारे जो फॉन्ट है, जो वर्ड है वो कैपिटल लेटर में हो जाएंगे, बड़ी ABCD में हो जाएंगे।
बाकी अपन जो पावर पॉइंट का इस्तेमाल करेंगे वर्ड में, तब अपन कोई इक्वेशन या समीकरण अगर आपको लिखना हो मैथ्स में, तो ऑल्ट के साथ में प्लस और फिर बराबर, ऑल्ट प्लस और बराबर तीनों एक साथ दबाने पड़ते हैं। ऑल्ट प्लस और बराबर का साइन दबाओगे तो वो एक चौकड़ी सी आ जाएगी। जैसे मैथ्स में इक्वेशन लिखते हैं ना, x² plus 2x plus 3, वैसे इक्वेशन या समीकरण लिखने के लिए अपन को ये दबाना पड़ता है। और ऑल्ट प्लस शिफ्ट प्लस D तो करंट डेट पे पहुंच जाओगे। आपको कंप्यूटर में डेट चेंज करनी है कि आज की डेट क्या है, तो डेट के वाले ऑप्शन में चले जाओगे अगर alt plus shift plus D दबाओगे तो। और alt plus shift plus T for television दबाओगे तो करंट टाइम पर चले जाओगे कि अभी टाइम क्या हुआ है, 10 बजे हैं, 9 बजे हैं, 9:30 बजे हैं। ये टाइम भी आप सेट कर सकते हो इन ट्रिक्स हैं, शॉर्टकट की से। और ऑल्ट प्लस शिफ्ट प्लस S दबाते हो तो स्प्लिट विंडो, एक पेज में दो विंडो खुल जाएगी। जैसे यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी दो दो कंप्यूटर चल रहे हो, जैसे स्प्लिट विंडो हो जाएगी, विंडो दो भागों में बंट जाएगी। लेकिन जैसे ये मैंने डबल अंडरलाइन कर दी, एक तो सिंगल अंडरलाइन होती है और अभी मैंने कर दी डबल अंडरलाइन, तो ये कैसे होगी, कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस D ये दबा दो, आपके डबल अंडरलाइन हो जाएगी। और ऑल्ट प्लस कंट्रोल प्लस C दबा दो तो इसमें वो कॉपीराइट का साइन होता है ना ऐसा, है ना, वो कॉपीराइट का साइन आ जाएगा। Control alt plus control plus T दबा दो, इसमें ट्रेडमार्क सिंबल आ जाते हैं, जैसे अपन कुछ सिंबल का यूज करना चाहें तो। हालांकि दोनों कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इससे पहले वाली सब की सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये कैसी लगी भाई मेहनत, ज़रूर कमेंट करना। बड़े शानदार शॉर्टकट कीज़ आपके लिए मैंने इकट्ठी कलेक्ट कर दी है, इनका यूज़ करते रहना।